आईपियल 2019 तीसरे ही मैच में शतक लगा कर बोले ब्रेस्टो मैं सूपरमैन नहीं हूँ नमशकार दोस्तो आप सभी का हार्दिक स्वागत है हमारे चैनल पर दोस्तो आईपियल में महस दीसरे ही मैच में शतक जड़ कर दर्शकों को अपनी और ध्यान खीचने वाले संराइजस हैदराबाद के सलामी बल्ले बाज जौनी बिरेस्टो ने कहा है कि हैदराबाद में बल्ले बाजी करना बहुत अच्छा था एक भारत की सबसे अच्छी विकेट में से एक है ऐसे में यहाँ गैप प्राप्त करना और लगाता स्ट्राइक रोटेट करना मुश्किल होता है हाला कि मुझे नहीं लगता कि मैं सूपरमैन हूँ मैं सिर्फ पका हुआ हूँ लेकिन जब आप पीच पर समय भिताते हैं तो आपको खेल अपने आप अच्छा होने लगता है वर्नर ने की तारीफ करते वे उन्होंने कहा कि उनके साथ बल्लेवाजी करना शांदार था वैश शांदार है इसी कारण से उनके पास औरेंज कैप है प्रिस्टो ने इसके साथ ही प्रसंसकों की जमकर तारीफ की उन्होंने कहा कि स्टेडियों में दर्शोकों की अद्भुत भीर है, सारे परसंसक हैदराबाद के हैं, हम भागेशाली है कि इस मैदान पर खेल रहे हैं क्रिस्टो ने इस तोरान विराट कोली और एवी डिवीलिर से भी दूसरी पारी में अच्छी वल्लेबाजी की उमीद जताई थी दोस्तों अगर आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई तो कमेंट करके हमें जरूर बताएं और हमारे इस वीडियो को लाइक और शेर जरूर कीजिए और आगे भी ऐसी खबरे देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले क्योंकि हम हर रोज ऐसी खबरे आपके लिए लाते रहते हैं धन्यवाद